असलम आलेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज ये वेडनस डे और मैं अपना ब्लाग स्टार्ट कर दी हूँ सुभे से और आप सब को मिलादून नभी मुबारक हो और मेरा आज देखिए क्या अपला नहीं है, आज तो मैं सोची थी कि विर्या नहीं बनाओगी लेकिन मे बहुत पु academics धीर रहती हुं मैं बहुत जादा बहुत तकलीक होता है मुझे सरदी में जैसे गला दरद हो रहा है नक जैसे आप कऊछ जयुए घर रहा है कोस्टेश के ने सनका तो मैं जाओंगी डॉक्टर के पास तो देखते हैं, आज क्या होता है। मैं सोची थी विरियाडी बनाने के लिए तो पता नहीं क्या होगा लेंज में बनेगा क्या डीनर में बनेगा वह भी नहीं पता है तो अभी मैं जाओंगी डॉक्टर के पास पीर डॉक्टर के पास आके देखती हूं क्या होता है क्योंकि बिर्यानी बनाने के लिए वह चिकन जो है मैं मेरिनेशन करके रख दी हूं रात में तो बनाना तो है अभी मुझे लेकिन रात में बनाऊंगी कि दोपे में बनाऊंगी वह नहीं डिसाइड की हूं अगर तब यह ठीक रहेगा तो अभी बना लूँगी और आप लोग को एक बात बताना है कि मेरा आज चुली मेरा हस्बेंड का बड़े भी है वो जब हुआ था मतलब उनका जब बर्त हुआ था बर्त तो वो इस टाइम में लादून नभी की दिन ही उनका बर्त हुआ था तो उसी हिसाब से आज उनका बड़े है ऐसे तो जैनवरी में है हलो फ्रेंड्स गूड इविनिंग अभी मैं आगी हूं किचन में बिरियानी बनाने के लिए तो मैं आज डिनर मे बना रही हूं बिरियानी जो बिरियानी के लिए आलू लगता है उसको में हल्दी अनवक दे के बॉइल करके रगदी हूं और इसको मैं अभी कडाई में तिल डाल के फ्राई कर रही हूं और इस साइड में प्याज को फ्राइ करी हूँ बेरेस्टा के लिए और चावल को मैं भीगा के रख दी हूँ चावल को धो के मैं आदा गंटा पहले भीगा के रख देखती हूँ और चिकन को मैं कल रात में ही मेरीनेशन करके रखी थी तो इसको मैं जिंजर गर्लिक पेस्ट, करिय अंडिर पाउडर, क्यूमन पाउडर, कर्ड, साल्ट और बिरियानी में मसाला जो मेरा हुममेट है और बस इसे ही मैं इसको मेरिनेशन करके रखी हूँ अलू मेरा फ्राई हो चुका है तो इसको उठाके रख लओंगी एक साइड में और इस साइड में मैं चावल के लिए पानी बैठा दी हूँ और इसमें तेजपत्ता दो इलाईजी और लॉंग दी हूँ साजी रा सामोर जी ज्यादा मैं गोटा गर्म मसला नहीं देती हूँ क्योंकि वो फिर बिर्यानी खाने टाइम न वो मेरा मतलब वो लगता है तो अच्छा नहीं लगता है वो तो मैं ज्यादा नहीं देती हूँ स्रीप दो इलाईची दी हूँ और लॉंग दो और एक देजपत्ता और नमक डाली हूँ नमक तो कंपल सरी है वो तो डालना ही होगा सॉरी गाइस मेरा गला खराब है सर्दी है मुझे पता ही आप लोग को और इस साइट कड़ाई चड़ा दी हूँ और इसमें रिफाइन ओयल दी है और घी थोड़ा रिफाइन ओयल दी है ज्यादा घी दी है तो इसमें हम चिकन बनाएंगे गोठा गरम मसला में दी हूँ यहाँ पर तेज पत्ता और रेड जिली और लॉंग फिर प्याज को डाल दी है और प्याज को गोल्डेन ब्राउन होने तक इसको फ्राइए करेंगे फिर इसमें चिकन डाल देंगे और इस साइड में में चावल हो चुका है इसको फैन जड़ा लेंगे हम लोग फैन बोलते हैं बंगाली में पता नहीं हिंदी में क्या बोलता है मेरा गला सच में बहुत खराब है और इस साइट चिकन भी मेरा बन चुका है मतलब लगभग बनने को है और थोड़ा सा बनेगा चिकन मेरा हो चुका है गैस बंद कर दी हूँ अब दम लगाने के बारी है ये मेरा हुमेड बिर्यानी मसाला है मैं घरी में बनाती हूँ मैं वो मार्केट का मुझे अच्छा नहीं लगता है और ये छोटा सा हांडी ली हूँ ये हांडी में ही मैं बिर्यानी बनाती हूँ कभी-कभी कड़ाई में भी बनाती हूँ तो आज हांडी में मन किया तो हांडी में बना रही हूँ और तले में मैं जो वो चिकन का जो ओयल होता है ना मतलब ओयल और घी देखें मैं तो चिकन बनाई हूँ वो दी हूँ फिर विर्यानी मसाला छिड़क दी हूँ फिर इसमें राइस डालेंगे आए यह तेजमता मैं हटा देती हूँ फिर आलू डाल देंगे और बेरेश्टा, मेरा बेरेश्टा सच में देखीए गाईस बेरेश्टा एकदम अच्छा नहीं बना है क्या हूँ था मैं वो लो फलेम में मैं बेरेश्टा को बनाई है और ज़्यादा वाइल सोक कर लिया है तो इसलिए बेरेश्टा मेरा ऐसा हो च ये एक लेयर हो गया और एक लेयर बिर्यानी में दो ही लेयार दिया जाता है लेकिन मेरा जदा हो गया और जगा भी छोटा पड़ गया मतलब छोटा हंडी ली हूँ को एक बाड़ा हंडी भी है तो चोटा हंडी में मुझे तीन लेयर करना पड़ा था और सेम प्रोसेस में फिर से मैं आसे ही करूंगी बेरेस्ता फिर बिर्यानी मसाला आलू और चिकन डाल दूंगी फिर मैं बिर्यानी मसाला दे रही हूं और इसमें लास्ट में जो घी दूंगी और चिकन का जो वो ग्रेवी है थोड़ा सा वो दे दी हूं और यह मिठा आतर और केवड़ा जल है इसमें ही बिर्यानी का कोलकाता स्टाइल जो बिर्यानी है इसमें ही एक्चुएली फिल आएगा वो टेस्ट आएगा और यह मिठा आतर है यह दोनों के बिना कोलकाता स्टाइल बिर्यानी अधूरा है तो मिठा अतर जादा नहीं देंगे दो तिन podstaw देंगे जादा नहीं जादा देने से फिर नहीं खा पाएंगे स्रिफ दो तिन हाँ बस हो गया फिर से मैं घी डाल दूगी और इसको दम के लिए हम बिठा दी है गैस में और इसको कुछ नहीं की हूँ बस धकन लगा दी हूँ और आटा को घोली हूँ और आटा को चिपक दी हूँ चारो तरब क्यूंकि उसका जो दम है बाहर निकल के ना आए और ये दम लगाऊंगी मैं 20 मिनिट फिर 20 मिनिट के बाद खोलोंगी देखिए बिरियानी मेरा कैसा बना है बहुत अच्छा बना है देखके तो अच्छा लग रहा है आट टेस्ट करके भी देखना होगा की कैसा बना है लेकिन देखके तो बहुत अच्छा लग रहा है देखके और मैं color नहीं देती हूँ क्योंकि मेरा बेटा नहीं खाता है color तो actually मैं use भी नहीं करती हूँ और ये देखिए guys मेरा बिरियानी बन चुका है देखे तो बहुत ही यम्मी लग रहा है पता नहीं टेस्ट में कैसा होगा टेस्ट करके बताना होगा और इसको मैं serve की हूँ salad देके cucumber, onion और green chili का salad बनाती हूँ जब भी मैं बिरियानी बनाती हूँ राइता नहीं बनाती हूँ राइता उतना पसंद नहीं है बनाती हूँ मेरा बिरियानी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बना था आप लोग भी ट्राइ कीजिएगा मैं कोशिस की हूँ कि बिरियानी का पूरा रेसिपी देने का अगर आप लोग को समझने में कोई दिक्कत होगा तो प्लीज बताइएगा कमेंट सेक्षन में मैं फिर से ट्राइ करूँगी और एक बर विरियानी का रेसिपी देने का तो मैं अपना वोग को यहीं पेंट करती हूँ फिर मिलती हूँ एक न्यूव वोग में तब तक के लिए बाई बाई मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिएगा बिल आइकन को क्लिक किजिएगा और एक लाइक दे दीजिएगा बाई बाई गुट नाइट